हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका एक नए वीडियो में। इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि हमारा solar charge controller जो है वो कितना वोल्टेज से हमारी बैटरी को चार्ज करता है और जितना वोल्टेज solar panel से आता है उतना वोल्टेज solar charge controller के होते हुए हमारी बैटरी तक पहुंचता है कि नहीं, और जितना करंट हमारा solar panel बनाता है उतना करंट जो है हमारी बैटरी तक पहुंचता है कि नहीं, ये हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं। देखिए गाइस, solar charge controller से रिलेटेड जब हमने वीडियोस बनाया था तो, तो उस पर कमेंट आया था कि सर हमारा solar panel जो है कितने Ampere से हमारी बैटरी को चार्ज करता है। लोगों के मन में ये सवाल रहता है कि अगर solar जो है 19 Volt 20 Volt output supply देता है तो पहले वो वोल्टेज जो है हमारे solar charge controller में आता है और कंट्रोलर के होते हुए हमारी बैटरी तक जाता है। तो लोगों के मन में ये डाउट रहता है कि कहीं कंट्रोलर जो है वोल्टेज को कम तो नहीं कर देता है या फिर करंट को कम तो नहीं कर देता है। तो आज के इस वीडियो में हम आपको इस सवाल का जवाब देने वाले हैं, साथ में ये भी बताएंगे कि क्या हमारा solar charge controller से वोल्टेज कम होता है और वोल्ट और करंट भी कम होता है क्या, मतलब कि जो हमारा solar panel करंट बनाता है उतना करंट हमारी बैटरी तक पहुंचता है कि नहीं, ये एक्चुअली में लोग काफ़ी सारे लोग जानना चाहते हैं। तो इसी का हम आपको प्रैक्टिकली में जवाब देने वाले हैं। हम टेस्ट भी करेंगे लाइव मल्टीमीटर के माध्यम से। कई लोग मल्टीमीटर के माध्यम से भी टेस्ट कर लेते हैं, लेकिन फिर भी उनके मन में सवाल रहता ही है। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए इस वीडियो को हम शुरू करते हैं और ले चलते हैं अपने solar charge controller के पास और आपको सारा कुछ एक्सप्लेन करके बता देते हैं। तो अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किए हैं तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें और हमारे यूट्यूब चैनल पर अगर नए होंगे तो चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब करें। सो गाइस, अब हम आ चुके हैं अपने solar charge controller के पास। यहाँ पर आप देख पा रहे हो हमारा solar अभी हमारी बैटरी को चार्ज कर रहा है, ये एरो ब्लिंक कर रहा है, ठीक है। अब यहाँ पर हमने एक मल्टीमीटर भी रखा हुआ है, हम मल्टीमीटर के माध्यम से ही पता करेंगे कि उतना करंट, जितना करंट हमारे solar panel से आ रहा है उतना ही करंट हमारी बैटरी के पास पहुँच रहा है कि नहीं। तो ये हमारा solar का दो वायर है, एक पॉजिटिव और ये नेगेटिव। तो सबसे पहले हम Ampere टेस्ट कर लेते हैं। हमने अपने सोल अपने मल्टीमीटर को Ampere मोड में ला के रखा हुआ है और Ampere हम पहले देख लेते हैं कि कितना Ampere आ रहा है हमारे solar panel से। यहाँ पर आप देख सकते हो 3.41 Ampere आ रहा है। और इसके बाद हम वोल्टेज भी देख लेते हैं और फिर हम पता करेंगे कि उतना ही वोल्टेज और उतना ही Ampere पहुंच रहा है कि नहीं हमारी बैटरी के पास। 3.41 Ampere आ रहा था, आप याद करके रखिए। और वोल्टेज अगर हम देखें तो यहाँ पर हम पॉजिटिव और नेगेटिव अगर हम कनेक्ट करते हैं तो 20.1 Volt यहाँ पर दिखाई दे रहा है। तो अब हमें क्या करना होगा वोल्टेज और Ampere जानने के लिए कि उतना सेम वोल्टेज और सेम Ampere हमारी बैटरी के पास पहुंच रहा है कि नहीं। तो कुछ लोग क्या करते हैं, डायरेक्ट यहाँ पर कनेक्ट कर देते हैं। यहाँ पर जैसे कि हमारी बैटरी के पास ये बैटरी वाला जो कनेक्शन है, जैसे बैटरी का पॉजिटिव और बैटरी का नेगेटिव, मतलब ये दो वायर, ये दो वायर जो है हमारी बैटरी में कनेक्ट हुए हैं। तो अगर हम इस तरह से चेक करेंगे तो ये तो ये बैटरी का वोल्टेज और Ampere बताएगा। तो अगर यहाँ पर देखिए पॉजिटिव और निगेटिव अगर हम टेस्ट कर रहे हैं कनेक्ट करके, तो यहाँ पर 13.8 यहाँ पर Volt दिखाई दे रहा है। तो ये बैटरी का वोल्टेज दिखाई दे रहा है, ना कि हमारे solar panel का, क्योंकि ये बैटरी से कनेक्टेड है। इसी तरह से अगर हम Ampere भी टेस्ट करेंगे तो ये बैटरी का ही Ampere दिखाएगा। तो इसलिए हमें क्या करना होगा, हमें ये जानने के लिए कि हमारे solar panel से जितना वोल्टेज और जितना Ampere आ रहा है उतना हमारी बैटरी तक जाने के लिए ये हमारा solar charge controller उतना भेज रहा है कि नहीं। तो इसके लिए हमें क्या करना होगा, हमारी बैटरी का जो दो टर्मिनल है, पॉजिटिव और नेगेटिव, दोनों टर्मिनल में से किसी एक को हमें बाहर निकाल देना है। तो यहाँ पर हम क्या करते हैं, बैटरी से जो हमने पॉजिटिव वायर कनेक्ट किया हुआ है अपने solar charge controller में, किसी एक वायर को हम हटा देते हैं। अगर हम दोनों ही वायर को निकाल देते हैं अपने solar charge controller से कुछ इस तरह से, तब भी अगर हम मल्टीमीटर का वायर कनेक्ट करते हैं तो यहाँ पर कोई वोल्टेज और कोई Ampere शो नहीं करेगा, क्योंकि इसका मदरबोर्ड ऐसा बनाया गया है कि जब तक ये हमारी बैटरी से करंट, कि हमारी बैटरी का वायर अगर कनेक्ट नहीं होगा तब तक ये कोई भी वोल्टेज और कोई भी Ampere शो नहीं करेगा। अब हम क्या करते हैं, अपनी बैटरी का कोई एक वायर जो है हम अपने solar charge controller से कनेक्ट कर देते हैं। तो यहाँ पर हमने अपने निगेटिव वाला वायर जो है हम अपने solar charge controller से कनेक्ट किया हुआ है। अब हमें क्या होगा, अब जब हम कनेक्ट करेंगे अपने मल्टीमीटर का वायर तब हमें बताएगा कि ये कितना वोल्टेज और कितना Ampere हमारी बैटरी को चार्ज कर रहा है। जैसे कि यहाँ पर पॉजिटिव और यहाँ पर निगेटिव वाला अगर हम टच करते हैं तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर 16 वोल्टेज यहाँ पर शो कर रहा है, मीन्स कि ये 16 वोल्टेज से हमारी बैटरी को चार्ज करेगा। अब यहाँ पर 20 वोल्टेज शो कर रहा था जो हमारा solar charge controller यहाँ पर, तो ये 20 Volt दे रहा था, तो ये हमारा 20 Volt को कन्वर्ट कर दिया है 16 Volt में, ठीक है। यहाँ पर आप क्लियर देख पा रहे हो। अब इसने वोल्टेज को वाकई बहुत ज़्यादा कम कर दिया है। वही अगर हम Ampere टेस्ट कर लेते हैं, Ampere भी देखते हैं कि 3.41 Ampere मिल रहा था हमारे solar panel से, तो उतना Ampere मिल रहा है कि नहीं। यहाँ पर Ampere हम देखते हैं तो 3.43 Ampere मिल रहा है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पर फिर से हम लगा कर देखते हैं 3.46 Ampere यहाँ पर भी मिल रहा है। और यहाँ पर अगर हम देखते हैं, यहाँ पर अगर हम देखते हैं तो 3.46 Ampere हमें मिल यहाँ पर दिखाई दे रहा है। मीन्स कि वोल्टेज में थोड़ा सा ड्रॉप हो रहा है, लेकिन Ampere एकदम सेम टू सेम मिल रहा है, तो इसमें कोई दिक्कत नहीं है। हमारी बैटरी जितनी स्पीड से चार्ज होनी चाहिए सेम उतनी ही स्पीड से चार्ज हो रही है। जैसे कि अगर हमें वोल्टेज कम महसूस हो रहा है तो इसमें कोई दिक्कत नहीं है, वोल्टेज कम होने से कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि हम 12 Volt की बैटरी को चार्ज कर रहे हैं और हमारा solar charge controller जो है 16 Volt प्रोवाइड करा रहा है। अब यहाँ पर फिर से हम एक बार और ट्राई कर लेते हैं देख करके।
यहाँ पर देख पा रहे हो अब ये 19 Volt, साढ़े उन्नीस Volt शो कर रहा है। तो वोल्टेज ड्रॉप हो रहा है, अब कभी ड्रॉप हो रहा है कभी नहीं हो रहा है। हो सकता है कि पिछले बार हमने कनेक्शन ठीक से नहीं किया हुआ, लेकिन देख सकते हो ये परफेक्ट हमें वोल्टेज मिल रहा है, 19.5 Volt यहाँ पर मिल रहा है और solar में हम कनेक्ट करते हैं तो 20 Volt, लगभग थोड़ा सा वोल्टेज तो ड्रॉप हो रहा है लेकिन Ampere एकदम परफेक्ट है। तो आई मैंने कनेक्शन बता दिया कैसे करना है ताकि आपका एक्चुअल वोल्टेज और Ampere शो करे कि आपका सही में आपका उतना वोल्टेज और करंट पहुंच रहा है कि नहीं आपकी बैटरी के पास। तो I hope कि ये तरीका आपको पसंद आया होगा। अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किए हैं तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें और हमारे यूट्यूब चैनल पर अगर नए होंगे तो चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।